सो हेलो गाइस, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है instagram story में hilne wala emoji किस तरह से ऐड करेंगे। जी हाँ गाइस, आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं। चाहे आप hilne wala emoji लगाना चाहते हैं या अगर आप हिलने वाला फ़ॉन्ट ऐड करने के लिए चाहते हैं, तो दोनों चीज़ जो है इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस, अगर आप भी instagram story में hilne wala emoji या hilne wala फ़ॉन्ट ऐड करने के लिए चाहते हैं तो बस आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, सबसे पहले आपको सिंपली क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर Instagram ऐप को ओपन कर लेना है। Instagram ऐप को ओपन करने के बाद में सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल में क्लिक करेंगे। उसके बाद में गाइस आप जो ऊपर में प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको story पे क्लिक कर देना है, क्योंकि अपने को story लगाना है। उसके बाद में जिस भी फ़ोटो का आप story लगाना चाहते हैं उस फ़ोटो को ले लेंगे। मान के चलिए यहाँ पे मैंने आपको समझाने के लिए सिर्फ एक फ़ोटो मैंने ले लिया है। आप जो है जौन सा फ़ोटो story में लगाना चाहते हैं उसी फ़ोटो को लेंगे। चलिए इस फ़ोटो को जूम वगैरह जो भी आप करना चाहते हैं तो कर लेंगे, वो तो जो है आपकी बात है। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको hilne wala emoji सेट करने के लिए बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको सिंपली क्या करना है, डबल ए जो है आप इसी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप जो भी लिखना चाहते हैं पहले आप वो लिखेंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे देखिए मैं लिख देता हूँ फॉलो मी, ओके। लिखने के बाद में गाइस आपको सिंपली क्या करना है, आ, इस पर क्लिक करना है। देखिए अभी जो है ना ये नहीं हिल रहा है, आपको इधर से क्या करना है, इधर से देखिए एक दो तीन चार, आपको जो है ना चौथे नंबर पे रखना है, समझ गए ना। और रखने के बाद में आपको सिंपली क्या करना है, ये जो है ऊपर वाला आप इस पर क्लिक कर देंगे। देखिए इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो ये देख सकते हैं हिल रहा है, आपको फिर डन कर देना। ये देखिए हिल रहा है ना। अब जो आप जहाँ पे रखना चाहते हैं तो जो है आप वहाँ पे इसको इस तरह से रख लेंगे, समझ गए ना। अब hilne wala emoji किस तरह से लगाएंगे, तो फिर से आपको यहाँ पे डबल ए पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको emoji ले लेना है, जो जो सा emoji लेना है, समझ गए ना। लेने के बाद में आपको फिर से जो है इस वाले पे क्लिक कर देना है। देखिए आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे ये जो है देख सकते हैं हिल रहा है, फिर से जो है आपको डन कर देना है। ये देखिए मैंने डन कर दिया है और ये देखिए हिल रहा है ना, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से जो है आप अपने instagram story में hilne wala emoji या hilne wala फ़ॉन्ट ऐड कर सकते हैं।